गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम आपका हिंदी व्याकरण में पाठ दस पढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको कुछ लिख के दिखाती हूँ, जैसे कि लड़का पढ़ रहा है। फिर मैंने यहाँ पर लिखा, चिड़िया उड़ रही है। ठीक है, वाक्य हो गया। फिर इसको यदि हम इसे, इसको लड़का या चिड़िया, इसको दोबारा लिखते हैं, लड़के पढ़ रहे हैं। फिर इसमें चिड़िया उड़ रही हैं, है ना। तो ये आपके जो है रेखांकित शब्द, जो लड़का पढ़ रहा है या लड़की चिड़िया उड़ रही है, है ना। तो ये क्या है, ये शब्द जो है शब्द रूप अपने एक होने का बोध करा रहे हैं, है ना। और जो नीचे की जो ये दो पंक्तियाँ मैंने लिखी हैं, लड़के पढ़ रहे हैं, चिड़िया उड़ रही है, है ना। तो ये दोनों शब्द रूप अपने एक से अधिक होने का बोध करा रहे हैं, है ना। तो इस अर्थात तो क्या बना, शब्द के जिस रूप से किसी वस्तु या किसी प्राणी या किसी स्थान के एक या अनेक होने का बोध होता है, उसको हम क्या कहते हैं, वचन। आपका पाठ क्या है आज, वचन, है ना। तो मैंने क्या कहा, शब्द के जिस रूप से, शब्द के जिस सॉरी जिस रूप से, शब्द के जिस रूप से किसी वस्तु, किसी वस्तु या किसी प्राणी, किसी प्राणी या किसी स्थान के, स्थान के एक या एक या अनेक होने का, अनेक होने का, होने का बोध होता हो, बोध होता हो, उसे वचन कहते हैं।
हैं। क्या कहते हैं हम लोग? वचन कहते हैं। अब आपका आता है कि वचन के प्रकार, ठीक है? वचन के प्रकार आपको सभी को पता है कि वचन के दो प्रकार होते हैं, एक वचन और बहुवचन। एक वचन, इसके नाम से पता चल रहा है एक वचन। तो एक वचन क्या होता है? संज्ञा शब्द, संज्ञा शब्द के जिस रूप से, जिस रूप से, संज्ञा शब्द के जिस रूप से उसके, उसके एक होने का, एक होने का बोध होता है, बोध होता है, उसे, उसे क्या कहते हैं हम लोग? एक वचन कहते हैं, एक वचन कहते हैं, है ना। जैसे कि आपका मैं कुछ भी लूँ, है ना, एग्जाम्पल में बच्चा, सॉरी बच्चा, इससे एक होने का बोध हो रहा है, है ना। आ, कोई और शब्द ले, केला, पुस्तक, है ना। तो उसने क्या कहा? संज्ञा शब्द के, संज्ञा शब्द के जिस रूप से उसके एक होने का बोध होता है उसको हम एक वचन कहते हैं, है ना। फिर आता है आपका इसमें बहुवचन, बहु माने बहुत सारे, है ना, वचन, बहुवचन संज्ञा शब्द के, संज्ञा शब्द के जिस रूप से, संज्ञा शब्द के जिस रूप से उसके, उसके एक से अधिक, एक से अधिक होने का, एक से अधिक होने का बोध होता है, बोध होता हो, उसे बहुवचन कहते हैं।
क्या कहते हैं? बहुवचन कहते हैं। जैसे मैंने अभी क्या लिखा था, बच्चा, तो बच्चे का क्या हो जाएगा बहुवचन? बच्चे हो जाएगा, है ना। केला लिया था तो केले हो जाएंगे, है ना। फिर मैंने क्या लिखा था, पुस्तक, पुस्तकें, है ना। तो ये क्या है, इनके संज्ञा के जिस रूप से एक से अधिक होने का बोध होता है उसको हम क्या कहते हैं, हम बहुवचन कहते हैं। क्या कहते हैं? बहुवचन कहते हैं। फिर आपका वचन की पहचान के बारे में बात करते हैं, है ना। वचन की क्या पहचान कैसे करते हैं? हिंदी भाषा में वचन पहचानने के हमारे कुछ नियम होते हैं जिनके आधार पर आसानी से आप एक वचन और बहुवचन को पहचान सकते हैं, है ना। जैसे एग्जाम्पल लेते हैं, लड़की खिलौनों से नहीं, सॉरी, लड़की खिलौने से खेल रही है, है, ठीक है। इसी को हम लिखे तो बहुवचन में लड़कियां खिलौनों लड़कियां खिलौनों से खेल रही है, है, ठीक है, ये हो गया। फिर नीचे एक और सेंटेंस देखो आपका, जोकर खेल दिखा रहा है, खेल दिखा रहा है, है ना। या फिर यहाँ पर यदि फिर इसको लिखें, जोकर बहुवचन करते हैं इसे, जोकर खेल दिखा रहे हैं, है ना। तो यहाँ पर जोकर जोकर रहा है, रहे हैं, लड़की लड़कियाँ, खिलौने खिलौनों, है ना। तो ये क्या है आपका, और है और हैं, है ना। तो ये क्या है, आपने उपयुक्त वाक्यों को हमने जो ये लिखे हैं मैंने यहाँ पर, है ना, कि लड़की शब्द का वचन परिवर्तन के समय बदल गया, है ना। लड़की शब्द को जब मैंने वचन परिवर्तन किया तो लड़कियां हो गया, बदल गया, जबकि जोकर शब्द के साथ हमने ऐसा नहीं हुआ, है ना। जो जो वचन परिवर्तन के समय परिवर्तन नहीं हुआ उसका रूप पहले जैसा ही बना रहता है। आपको पता होना चाहिए जैसे कि जैसा है जैसे रहता है, है ना। ऐसा इसलिए है क्योंकि जब जोकर शब्द के एक वचन की पहचान उसके द्वारा की गई क्रिया के रूप में हो गई, है ना, क्रिया के रूप में रहा है तो एक है, रहे हैं तो आपका बहुवचन हो गया, है ना। जबकि लड़की के लड़की के वचन की पहचान संज्ञा के द्वारा हुई, लड़की लड़कियां, है ना, तो इसके द्वारा पहचान में हुई। तो इससे स्पष्ट हो जाता है आपका कि वचन की पहचान हम किसके द्वारा कर सकते हैं, संज्ञा के द्वारा, सर्वनाम के द्वारा, है ना, विशेषण के द्वारा अथवा क्रिया के द्वारा होती है, है ना। सर्वनाम में यदि मैं लूँ, वह खेल रहा है, वह आपका क्या है, वह खेल रहा है, ठीक है। तो ये आपका क्या है, सर्वनाम है, और इसी के अनुसार मैं इसको बदल सकती हूँ, वे खेल रहे हैं, है ना। तो हम किन के द्वारा पहचान सकते हैं इनको, दो द्वारा द्वारा दो प्रकार से आप पहचान सकते हो आपको इनको खिलौने इसको, है ना। तो इसी प्रकार आपकी वचन की जो पहचान होती है, आप इनको दो सर्वनाम, सॉरी संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण शब्दों के द्वारा पहचान सकते हैं, और क्रिया के शब्दों में प्रयोग के द्वारा भी आप इनको पहचान सकते हैं। फिर विशेष क्या होता है इसमें, विशेष आपका हिंदी भाषा में आदर प्रकट करने के लिए एक वचन के स्थान पर बहुवचन शब्दों का हम लोग प्रयोग करते हैं, है ना। तो जैसे कि आपका मैंने कहा कि हिंदी भाषा में आदर प्रकट करने के लिए, किसी को रिस्पेक्ट देने के लिए अपने से बड़ों को हम एक वचन के स्थान पर बहुवचन का प्रयोग करते हैं, है ना। जैसे कि आपके अपने दादाजी की बात करें आप लोग, तो मैं आपने मैंने यदि ऐसे कहूँ कि दादाजी आराम कर रहा था, गंदा लगता है ना, अपने से बड़े को हमेशा हम क्या बोलते हैं, दादाजी आराम कर रहे थे, या नानी छत पर बैठी है, है ना, नानी छत पर बैठी हैं, है ना। तो इस तरह के जो शब्द होते हैं आदर प्रकट करने वालों के लिए एक वचन के स्थान पर हमेशा हम क्या करते हैं, बहुवचन का प्रयोग करते हैं। फिर आता है आपका कुछ सदैव, कुछ शब्द सदैव एक वचन में रहते हैं, है ना, हमेशा एक वचन का स्थान पर हम प्रयोग करते हैं, एक वचन के रूप में हम इनका हमेशा प्रयोग करते हैं। जैसे कि आपकी प्रजा, है ना, आपका आग, सत्य, हवा, आपका क्रोध, वर्षा, छाया आदि, है ना। तो इनको हमेशा क्या करते हैं हम लोग, एक वचन के रूप में सदैव एक वचन रहते हैं ये लोग। जैसे आकाश में बादल छाए हैं, है ना, तो आपका जनता कल मतदान करेगी, वर्षा रुक गई है, उस पेड़ के नीचे छाया है, तुम्हें क्रोध क्यों आ रहा है, इस तरह के जो वाक्य बनेंगे इससे, है ना। फिर आपका द्रव्यवाचक, भाववाचक तथा व्यक्तिवाचक संज्ञाएं भी सदैव क्या होती है, एक वचन में प्रयुक्त होती हैं आपकी, है ना। जैसे चीनी, चांदी, पाप, घृणा, पानी, तेल, दूध आदि, है ना। तो ऐसे क्या हो गया, जैसे कि गेहूं बहुत महंगी हो गई है, चांदी आजकल सस्ती है, है ना, पाप से घृणा करो पापी से नहीं। इस तरह के जो शब्द होते हैं ये भी आपका हमेशा याद रखना, द्रव्यवाचक, भाववाचक और व्यक्तिवाचक संज्ञा सदैव आपकी क्या होती है, एक वचन में प्रयुक्त होती हैं। कुछ शब्द सदैव बहुवचन रहते हैं, है ना। कुछ आपके बहुत कुछ शब्द हैं जो हमेशा बहुवचन में प्रयोग किए जाते हैं, है ना। जैसे कि आपके प्राण, हस्ताक्षर, हस्ताक्षर, दर्शन, बाल, हम होश, होश, दाम आदि, है ना। तो ये हमेशा किसमें प्रयोग होते हैं आपके? बहुवचन में। अब इनका प्रयोग करते हैं हमेशा, जैसे कि सैनिक ने लड़ते लड़ते अपने प्राण न्यौछावर कर न्यौछावर कर गए, है ना। सैनिक लड़ते लड़ते अपने, उनके बाल बहुत लंबे हैं। सामने शेर देखकर सबके होश उड़ गए। क्या तुमने हस्ताक्षर कर दिए हैं, है ना। तो ये हमेशा किसमें प्रयोग होते हैं आपके? बहुवचन के रूप में प्रयोग होते हैं, है ना। फिर आपका क्या है इसमें? वचन परिवर्तन के जो नियम हैं, एक वचन से बहुवचन बनाने के कुछ नियम हैं, जैसे अक्रांत स्त्रीलिंग संज्ञा शब्दों के अंत में अ को ए में बदलकर, जैसे कि पुस्तक, पुस्तकें, है ना, कलम, कलमे, बहन, बहनें, दुकान, दुकानें, इस तरह के जो शब्द होते हैं इन, इनसे बदले जाते हैं। अक्रांत शब्दों के अंतिम आ के बाद ऐ को जोड़कर, जैसे बालिकाएं, माताएं, कविताएं, दिशाएं, है ना। फिर अक्रांत आका, आकारांत पुल्लिंग शब्दों में अंतिम आ को ए में बदलकर, है ना, तो जैसे लड़का, लड़के, मेला, मेले, है ना। इक्रांत या इक्रांत शब्दों को अंत में या जोड़कर या शब्द के अंत में आने वाले दीर्घ ई को ह्रस्व ई में ई में बदलकर, है ना, बड़ी ई को छोटी ई में बदलकर हम लगाते हैं, जैसे शक्ति, शक्तियाँ, मक्खी, मक्खियाँ, इस तरह के जो शब्द होते हैं, इस तरह से इनको परिवर्तन करते हैं हम लोग। अब आप अपनी बुक की एक्सरसाइज करेंगे। वचन किसे कहते हैं, इसके कितने भेद होते हैं, एक वचन और बहुवचन की आप परिभाषाएं लिखेंगे, है ना। इस, इस प्रश्न को करेंगे, प्रश्न नंबर एक का क, ख और ग। फिर क्वेश्चन नंबर टू करेंगे, निम्नलिखित वचन संबंधी अशुद्धियाँ हैं, इन वाक्यों को शुद्ध करके पुनः लिखना है आपको। इसमें गलत हो गया है अशुद्धियाँ संबंधी, उनको आपको दोबारा से इन वाक्यों को सही कर कर लिखना है। फिर आप, आपका प्रश्न नंबर तीन है, आप इसको बुक में करेंगे हम क्लास में, कक्षा में, ये आ, आप इसको भी आप बुक में करेंगे, है ना। और जो क्वेश्चन नंबर फाइव है आप इसको फिल करके नोटबुक में करेंगे आप लोग। फिर इसमें निम्नलिखित वाक्यों को मोटे शब्दों को वचन बदलकर वाक्यों को आपको दोबारा ही लिखना है, इसको आप अपनी नोटबुक में करेंगे। क्वेश्चन नंबर सात जो है वो आप अपनी बुक में करेंगे, है ना। और क्वेश्चन नंबर जो एट है आपका बुक का, इसको भी आप अपनी बुक में करेंगे, है ना। और ये जो बाकी जो कार्य है अपनी नोटबुक में करेंगे और आप अच्छी तरह से इस लेसन को पढ़ेंगे। धन्यवाद।